बोजपुरी की सबसे पॉपुलर एक्ष्रस अक्षरा सिंग का आज है बर्दे जी हाँ पहले तो उनको हमारी तरफ से धेर सारी बर्दे की सुफ कामना है और साथ ही साथ हम इश्वर से कामना करते हैं कि अक्षरा सिंग का आने वाला फ्यूचर बहुत ही सक्सेस्फुल हो So once again, happy birthday अक्षरा सिंग पैसे भी ये बर्दे अक्षरा सिंग के लिए बहुत ही खास होने वाला है ये बर्दे इसलिए उनके लिए खास होने वाला है कि बर्दे से पहले ही उनके घर पे उनके फैंस द्वारा पधाईयों का ताता लग चुका है वैसे तो अक्षरा सिंग ने अपने फैंस द्वारा दिये गए गिफ्ट को अपने इंस्टाग्राम एकाउट पर पोस्ट किया है जो काफी प्रिटी और काफी लवेबल है साथ ही उनके ममी पापा ने भी उन्हें बहुत प्यारा सा गिफ्ट दिया है उनके ममी पापा की तरफ से उन्हें सोने की चैन और कंगन गिफ्ट दिया गया है लेकिन इस बार खे सारी लाल यादों ने अक्षरा सिंग को वो गिफ्ट दिया है जिसकी उमीद खुद अक्षरा सिंग को भी नहीं थी आपको तो पता ही होगा कि अक्ष्रा सिंग पहली बार खेसारी लाल यादों के साथ गाना गाने जा रही है जो कि दुर्गा पूजा पर रिलीज किया जाएगा जब से ये खबर मार्केट में आई है तब से अक्ष्रा और खेसारी के फैंस के बीच खुशियों की लहर दोर पड़ी है वैसे देखा जाए तो अक्ष्रा ने इससे पहले पवन सिंग के साथ कई गाने गाए हैं जो अच्छे खासे हिट भी रहे हैं उसके बाद उन्होंने र देश पांडे और अब अक्ष्रा सिंग खेसारी लाल यादो के साथ गाना गाने जा रही हैं जिसे लेकर खुद खेसारी लाल यादो काफी एकसाइटेड हैं और वैसे आपको बता दे कि उन्हें बधाई देने वालों में भी खेसारी लाल यादो सबसे आगे हैं अब वो और है कि हर बार अक्षा सिंग का वर्दे पवन सिंग खास बना दिया करते थे लेकिन इस बार कहीं न कहीं कमी अक्षा सिंग को इस बात की महसूस जरूर होगी कि उनके साथ पवन सिंग इस बार नहीं है लेकिन एक बात यहां मैंसन जरूर करना चाहेंगे कि अक्ष्रा सिंग में जो मेचियोरेटी अब दिखती है वो पहले नहीं दिखा करती थी पवन के जाने के बाद उन्होंने लाइफ को बहुत ही अच्छे से जीना और मुसीबतों का डट कर सामना करना सेख लिया है बोच्पुरी जगत की मसालेदार और होट गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूले